नमस्ते क्लास, मैं चंद्रशेखर जायसवाल competition community की इस FTR सीरीज में आपका स्वागत करता हूं। रीजनिंग या एप्टीट्यूड के इस सीरीज में आज हम पढ़ेंगे वर्क एंड टाइम। देखिए, जो ट्रेडिशनल मेथड्स होते हैं किसी भी एप्टीट्यूड या रीजनिंग को सॉल्व करने के लिए वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स होते हैं। इसलिए जब भी हम एप्टीट्यूड या रीजनिंग के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो हमें ये प्रयास करना चाहिए कि जो डेली लाइफ के जनरल नॉलेज हैं हम उसको यहाँ पे पुट कर सकें और जो भी प्रॉब्लम्स दिए हुए हैं उनकी सहायता से प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का प्रयास करें। आइए मैं आपको बताता हूँ कि हम अपने बेसिक नॉलेज की सहायता से ही कैसे वर्क एंड टाइम के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, आप सब जानते ही होंगे वर्क एंड टाइम क्या होता है, वर्क एंड टाइम में क्या रिलेशन होता है। देखिए, कोई भी काम आ, आप करते हैं तो उसमें आपको एक निश्चित टाइम लगता है। देखिए, आप कोई भी काम करते हैं उसमें आपको एक निश्चित टाइम लगता है। देखिए, ये तो हमने जान लिया कि वर्क एंड टाइम में रिलेशन होता है, कोई भी आप कर, काम करेंगे उसमें आपको एक टाइम लगेगा। लेकिन आगे हम ये जानेंगे कि ये जो रिलेशन है कैसा होता है, क्या वर्क और टाइम में सीधा सीधा रिलेशन होता है या वर्क एंड टाइम में उल्टा रिलेशन होता है। देखिए, यहाँ पे हम वर्क को एबिलिटी से रिप्लेस कर सकते हैं। वर्क मतलब क्या होता है, जो काम करने वाला होता है वो एबिलिटी के हिसाब से ही अपना काम करता है। एक आदमी अगर काम करता है तो हम एक आदमी की एबिलिटी के हिसाब से ही उस काम को नोट करते हैं। अगर दो आदमी काम करते हैं तो दो आदमी की एबिलिटी को हम जोड़ देते हैं और काम को जोड़ देते हैं। अगर वैसे ही दस आदमी आ गए तो हम दस आदमी के एबिलिटी को जोड़ देंगे तो हमारा जो काम है वो आ जाएगा। इसलिए पूरे यूनिट में हम वर्क के जगह एबिलिटी को यूज करेंगे। ठीक है, देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है एबिलिटी मतलब क्षमता जो होता है वो टाइम के यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, इसका मतलब देखिए जितनी ज़्यादा एबिलिटी होगी काम करने में उतना कम समय लगेगा। देखिए, ये अगर बढ़ते जाएगा तो आपका जो टाइम है वो कम होते जाएगा। एग्जाम्पल के लिए हम बोल सकते हैं, देखिए आप एक काम को कर रहे हैं, उस काम को करने में आपको दो घंटे लगते हैं। ठीक है, उस काम को करने में आपको कितने घंटे लग रहे हैं, दो घंटे में। सपोज कीजिए दो लोग और आ गए या एक लोग और एक और आ गया तो आपको एक एबिलिटी और हो गई, एबिलिटी आपकी जस्ट दोगुनी हो गई, इसलिए यहाँ पे दो गुना हो गया आपका जो है एबिलिटी। ठीक है, देखिए तो आप अपने बेसिक नॉलेज से ये बताइए कि यहाँ पे अगर एबिलिटी दोगुनी हो गई तो अब जो है टाइम कितना लगेगा। देखिए, अब टाइम जस्ट आधा लग जाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये हो रहा है कि अगर टाइम को हम कम करते हैं तो हम एबिलिटी को बढ़ाते हैं, या हम उल्टा बोल सकते हैं कि अगर हमारी एबिलिटी बढ़ जाती है या अगर हमारी क्षमता बढ़ जाती है या अगर हमारे पास जो लोग हैं, काम करने वाले लोग हैं, उनकी संख्या बढ़ जाती है तो जो समय है वो कम हो जाता है। ठीक है, देखिए इसी रिलेशन से हम पूरे यूनिट के सवालों को हल करेंगे। देखिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एबिलिटी का थोड़ा सा और डेफिनेशन बता देता हूँ। हमने तो ये पढ़ लिया कि एबिलिटी और टाइम में क्या रिलेशन होता है, लेकिन एबिलिटी वास्तविकता में होता क्या है। देखिए एबिलिटी वास्तविकता में होता ये है कि जो आप एक घंटे में या एक दिन में या एक महीने में, या तो हम ये कहें आप जो यूनिट समय में काम करते हैं हम उसी को एबिलिटी बोलते हैं। जैसे कि अगर बोलता है क्वेश्चन में कि राम एक काम को दो दिन में करता है, तो इसमें आपकी एबिलिटी क्या हो जाएगी, इसमें आपकी एबिलिटी हो जाएगी एक दिन में किया गया काम। देखिए मैं फिर से दोहरा दूं, राम अगर एक काम को दो दिन में करता है तो अगर आपसे कोई ये पूछे कि उसकी एबिलिटी क्या है तो आप ये बोलेंगे कि राम के द्वारा एक दिन में, या अगर क्वेश्चन में आपको घंटे के हिसाब से दिया है तो आप घंटे लेंगे, तो यहाँ पे दिन दिया है तो राम के द्वारा एक दिन में किया गया काम है, ये उसकी एबिलिटी हो जाएगी। देखिए एबिलिटी हो जाएगी एक दिन में किया गया काम मतलब वन बाई टू। देखिए टोटल काम कितना था दो दिन का, हमने एक काम कर लिया है मतलब एक दिन का काम किया है, इसलिए पूरा काम या एक ये एबिलिटी जो हो जाएगी वो वन बाई टू हो जाएगी राम की एबिलिटी। देखिए यदि राम ने दो दिन के काम को एक दिन में इतना कर लिया है मतलब वन बाय टू, तो ये राम की एबिलिटी हो जाएगी। देखिए एक दिन में काम कितना कंप्लीट हुआ है वन बाय टू, ये राम की एबिलिटी है, तो बचा काम कितना हो जाएगा, टोटल काम माइनस हुआ गया काम। देखिए यहाँ पे जो ये वन बाय टू लिखा हुआ है ये राम की एबिलिटी है या राम के द्वारा एक दिन में किया गया काम है। ठीक है, तो हमने यहाँ तक पढ़ा कि जो एबिलिटी होती है वो किसी भी व्यक्ति द्वारा एक दिन या एक घंटे में किया गया काम होता है। चलिए इन्हीं बेसिक्स के साथ हम क्वेश्चन करने का प्रयास करते हैं। क्वेश्चन में लिखा है ए अकेला एक कार्य बीस दिनों में कर सकता है और बी अकेला तीस दिनों में। यदि वे दोनों एक साथ काम शुरू करें तो आधा कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। देखिए जैसा कि मैंने आपको बोला हम यहाँ पे एबिलिटी को जोड़ते हैं, यहाँ पे एक ही एबिलिटी है, कितनी हो जाएगी टोटल, अगर एक टोटल काम को बीस दिनों में कर सकता है तो एक ही एबिलिटी हो जाएगी वन बाई ट्वेंटी। ठीक है, यहाँ पे एक ही एबिलिटी हो गई वन बाई ट्वेंटी।
देखिए मतलब एक दिन में ए जो है इतना काम करेगा। देखिए एक दिन में वन बाई ट्वेंटी इसने काम किया, अगले दिन फिर से ये वन बाई ट्वेंटी करेगा, उसके नेक्स्ट डे फिर से वन बाई ट्वेंटी करेगा। इस तरह टोटल बीस दिन में one by twenty one by twenty per day ये करता जाएगा। तो हर दिन के काम को अगर हम जोड़ते हैं तो हमारे पास ट्वेंटी बाई ट्वेंटी आता है, मतलब एक काम। देखिए जो पूरा हो गया काम है या हमारे पास जो काम है वो हमेशा एक होता है, इसलिए हम हमेशा पूरे यूनिट में जो काम होता है उसको एक लेके चलेंगे। चलिए वापस लौटते हैं इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन में लिखा है कि ए की एबिलिटी वन बाई ट्वेंटी है, वैसे ही बी की एबिलिटी हो जाएगी। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है बी अकेले उस काम को तीस दिन में करता है, तो बी की एबिलिटी हो जाएगी वन बाई थर्टी। देखिए उसके बाद क्वेश्चन में आगे लिखा है कि वे दोनों एक साथ काम शुरू करें तो आधा कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। देखिए सबसे पहले हम ये निकाल लेते हैं कि पूरा काम कितने दिनों में करेंगे। देखिए ये दोनों को मिलकर अगर हम काम कराएंगे तो इनकी एबिलिटी को हमें ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। अगर दोनों मिलके काम कर रहे हैं तो जाहिर तौर पे उनकी एबिलिटी है वो ऐड होगी। तो हमने अगर ए और बी की एबिलिटी को ऐड किया तो देखिए हमारे पास ये आ जाता है one by twenty plus one by thirty is equals to आ जाएगा वन बाई ट्वेल्व। देखिए ए और बी की एबिलिटी क्या आ गई वन बाई ट्वेल्व। देखिए हमने इससे पहले पढ़ा है, हम एबिलिटी को अगर उल्टा करते हैं तो हमारे पास क्या मिल जाता है, टाइम। मतलब हम इस एबिलिटी को अगर उल्टा करेंगे तो हमें ये मिल जाएगा कि ए और बी उसे कितने दिन में पूरा करेंगे। देखिए अगर एबिलिटी क्या है, एबिलिटी वन बाई ट्वेल्व है, तो हमने अगर एबिलिटी को उल्टा किया तो हमारे पास आ जाएगा टाइम, तो इसको हम उल्टा कर देंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व डेज, ठीक है। इसका मतलब अगर ए और बी मिल के काम करेंगे तो उन्हें बारह दिन लग जाएंगे। देखिए लेकिन क्वेश्चन में बोल रहा है आधे काम को, ठीक है। अगर पूरे काम को आपका बारह दिन लग रहा है तो आधा काम जाहिर तौर पे छः ही दिन लगेगा, तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो इस तरह हम वर्क एंड टाइम के क्वेश्चन को बेसिक नॉलेज से ही सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन में। दूसरा क्वेश्चन आपका लिखा है ए और बी मिलकर एक काम को बारह दिन में पूरा कर लेते हैं, जबकि बी अकेला उसे तीस दिन में पूरा कर सकता है। ए अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है। देखिए क्वेश्चन में लिखा है ए और बी मिलकर काम कर सकते हैं बारह दिन में, मतलब ए और बी की एबिलिटी क्या हो जाएगी वन बाई ट्वेल्व। देखिए अगर हम टोटल लगे दिन को उल्टा कर देते हैं तो हमारे पास आ जाता है कि एक दिन में कितना काम होता है। तो हम यहाँ पे ए और बी की एबिलिटी लिख देंगे। ए और बी की एबिलिटी मतलब हम लिख सकते हैं ए और बी के द्वारा एक दिन में किया गया काम कितना हो जाएगा, वन बाई ट्वेल्व। वहीं पे आपके क्वेश्चन में दिया है बी अकेला उस काम को तीस दिन में कर सकता है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं बी की एबिलिटी कितनी हो जाएगी, बी की एबिलिटी हो जाएगी वन बाई थर्टी। अब देखिए ये ए और बी दोनों की एबिलिटी है और ये बी की एबिलिटी है। हम अगर इसमें से इसको घटा देंगे तो ए की एबिलिटी आ जाएगी, ठीक है। अगर हम इस पे इसको घटा दें तो ए की एबिलिटी आ जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे यही करते हैं, ए की एबिलिटी क्या हो जाएगी, one by twelve minus one by thirty. देखिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आ जाता है थ्री बाई सिक्सटी मतलब वन बाई ट्वेंटी। देखिए ए की एबिलिटी कितनी है, ए की एबिलिटी है वन बाई ट्वेंटी। अगर हम एबिलिटी को उल्टा करते हैं तो हमारे पास आंसर आता है कि ए को कितने दिन लगेंगे इस काम को पूरा करने में, तो ए को लगेंगे ट्वेंटी डेज, ठीक है। देखिए हमने यहाँ पे एबिलिटी को उल्टा कर दिया तो हमारे पास आ गया कि उसको कितने दिन टोटल काम को कंप्लीट करने में लगेंगे, ठीक है। देखिए हमने कैसे बेसिक कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके इस क्वेश्चन को सॉल्व किया, ठीक है। चलिए हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ए एक कार्य के एक बटे चार भाग को दस दिन में कर सकता है, बी कार्य के एक बटे तीन भाग को बीस दिन में कर सकता है, ए और बी दोनों मिलकर उस कार्य को कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ऑप्शन में दिया है twenty four, twenty five, thirty, thirty two. आइए हम सॉल्व करते हैं। देखिए ए एक कार्य के एक बटे चार भाग को दस दिन में कर सकता है। देखिए एक बटे चार भाग को अगर दस दिन में काम कर रहा है ए, वन बाई फोर्थ पार्ट को टेन डेज में कर रहा है, तो देखिए इस काम को, टोटल काम को कितने दिन में करेगा ए। देखिए एक काम को यहाँ पे हमारे पास चालीस दिन लग जाएगा। देखिए मतलब एक को पूरा काम करने में कितना दिन लग जाएगा, चालीस दिन। और देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन में लिखा है बी कार्य के एक बटे तीन भाग को बीस दिन में कर सकता है। देखिए बी कार्य के एक बटे तीन भाग को बीस दिन में करता है, इसका मतलब देखिए हम यहाँ पे बी के काम को निकालेंगे, बी इस काम को पूरा करने में कितना दिन लगाएगा। देखिए ये थ्री यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमारे पास सिक्सटी डेज आ जाएंगे, ठीक है। देखिए ए अकेले काम को कितने दिन में कंप्लीट करेगा, फोर्टी डेज। वैसे ही बी अकेले इस काम को कितने दिन में करेगा, sixty days. तो आपके क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ए और बी दोनों मिलकर कितने दिन में कंप्लीट करेंगे। देखिए ए की एबिलिटी कितनी है और बी की एबिलिटी कितनी है, हम वो निकाल लेंगे। उसके बाद हम दोनों के एबिलिटी को जोड़ देंगे। देखिए हम दोनों के एबिलिटी को क्यों जोड़ रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन में बोल रहा है कि दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, इसलिए देखिए ए कंप्लीट कितने दिन में करता है, ए कंप्लीट करता है चालीस दिन में। तो जैसा कि मैंने आपको पिछले क्वेश्चंस में बताया है, ए अगर काम को टोटल काम को चालीस दिन में करता है तो ए की एबिलिटी क्या हो जाएगी, ए की एबिलिटी हो जाएगी वन बाई फोर्टी। वैसे ही देखिए बी दिया हुआ है कि बी काम को कितने दिन में कंप्लीट करता है, बी काम को साठ दिन में कंप्लीट करता है, तो बी की एबिलिटी क्या हो जाएगी, बी की एबिलिटी हो जाएगी वन बाई सिक्सटी। तो देखिए अगर हम दोनों को साथ में मिलकर काम करवाएं तो दोनों की एबिलिटी जुड़ जाएगी, तो ए व बी की एबिलिटी क्या हो जाएगी, ए व बी की एबिलिटी हो जाएगी one by forty plus one by sixty. हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास ये आ जाएगा फाइव बाई वन ट्वेंटी। उसको आगे सॉल्व करने पे हमारे पास आएगा वन बाई ट्वेंटी फोर। देखिए मतलब ए और बी की एबिलिटी साथ में मिलाकर कितनी है, वन बाई ट्वेंटी फोर। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि अगर हम एबिलिटी को उलट देते हैं तो हमारे पास आ जाता है कि वे कितने दिन लगाएंगे। तो ए और बी जो है कितने दिन लगाएंगे, उसको हमने एबिलिटी को उल्टा करना है तो ए और बी लगाएंगे ट्वेंटी फोर डेज। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा। तो इस तरह हम बेसिक नॉलेज का इस्तेमाल करके वर्क एंड टाइम के प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा है एक कार्य को बारह दिन में कर सकता है जबकि बी अकेले उसे पंद्रह दिन में कर सकता है। सी की सहायता से वे उस कार्य को पाँच दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि उन्हें पूरे कार्य के लिए नौ सौ साठ रुपये दिए जाएं तो कुल कितनी राशि मिलेगी। देखिए ये मजदूरी वाला क्वेश्चन है। इसमें हम क्या करते हैं, सबकी एबिलिटी अलग अलग निकाल लेंगे। आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि आपको जो मजदूरी देनी है वो उनकी अलग अलग एबिलिटी के हिसाब से देनी है। आपको मजदूरी वे कितना दिन काम कर रहे हैं उस हिसाब से नहीं देनी है। हम यहाँ पे मजदूरी जो देंगे वो एबिलिटी के हिसाब से देंगे। देखिए यहाँ पे ए की एबिलिटी क्या हो जाएगी, सबसे पहले ए की एबिलिटी हो जाएगी वन बाई ट्वेल्व। ठीक है, मैं पूरे डिटेल से नहीं लिख रहा हूँ। ए की एबिलिटी वन बाई ट्वेल्व हो जाएगा। बी की एबिलिटी क्या हो जाएगी, बी की एबिलिटी वन बाई फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, इससे पहले मैंने क्वेश्चंस में बता दिया है कि हम एबिलिटी कैसे निकालते हैं। देखिए उसके बाद लिखा है सी की सहायता से वे उस कार्य को पाँच दिन में कर ले रहे हैं। देखिए इसका मतलब ये है कि अगर तीनों मिल जाते हैं तो कितने दिन लगते हैं, पाँच दिन। तो ए बी व सी की एबिलिटी क्या हो जाएगी, वन बाई फाइव। देखिए यहाँ पे ए की एबिलिटी, बी की एबिलिटी, ए, बी व सी की एबिलिटी हमें हमारे पास दी हुई है। तो देखिए अगर इस वाले एबिलिटी में से जिसमें ए, बी और सी की एबिलिटी दी हुई है उसमें से हम ये और ये घटा देते हैं तो हमारे पास सी की एबिलिटी आ जाएगी। देखिए इसमें ए और बी और सी है, इसमें केवल ए व बी है, तो हम करते हैं, देखिए सी की एबिलिटी हो जाएगी one by five minus one by twelve minus one by fifteen. देखिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास एल सी एम आ जाएगा सिक्सटी, यहाँ पे ये आ जाएगा ट्वेल्व, यहाँ पे आ जाएगा फाइव, यहाँ पे आ जाएगा फोर, इसका मतलब ये थ्री बाई सिक्सटी, इसका मतलब ये हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी। देखिए इसका मतलब सी की एबिलिटी आ गई वन बाई ट्वेंटी। मतलब अगर हम एबिलिटी को उल्टा करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा कि सी को कितने दिन लगेंगे इस काम को कंप्लीट करने में, इसका मतलब सी को लगेंगे इस काम को कंप्लीट करने में बीस दिन। देखिए हमें एबिलिटी की ज़रूरत थी इसलिए हमने एबिलिटी निकाल दिया। हम आगे निकालेंगे कि मजदूरी किस हिसाब से हम उनको प्रोवाइड करेंगे। देखिए जैसा कि मैंने बोला हम मजदूरी उनको उनके एबिलिटी के हिसाब से प्रोवाइड करेंगे। देखिए इनकी एबिलिटी अगर हम लोग लिख देंगे one by twelve ratio one by fifteen ratio one by twenty. देखिए इस रेशियो से हम उनकी मजदूरी इन्हें प्रोवाइड करेंगे। लेकिन देखिए ये हमें कॉम्प्लेक्स लग रहा है, इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए हम एल सी एम निकालते हैं और एल सी एम का मल्टीप्लाई सब तरफ तीनों में कर देते हैं। देखिए अगर हम इसका एल सी एम निकालते हैं तो सिक्सटी आता है, अगर हम ऊपर सिक्सटी मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये सिक्सटी बाई ट्वेल्व मतलब ये हो जाएगा फाइव, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी तो ये हो जाएगा फोर, इसमें सिक्सटी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री। देखिए मतलब हम मजदूरी अब इस हिसाब से देंगे पाँच, चार और तीन के रेशियो में। देखिए हमारे पास टोटल जो मजदूरी है वो कितनी है, नौ सौ साठ रुपये। तो हम यहाँ सी का भाग निकाल देंगे। देखिए सी का भाग कितना है थ्री, टोटल कितना हो जा रहा है, टोटल हो रहा है ट्वेल्व इंटू टोटल कितना है यहाँ पे मजदूरी नाइन सिक्सटी। देखिए यहाँ पे हम अगर सी का पार्ट निकाल रहे हैं तो थ्री बाई ट्वेल्व हो जाएगा। अगर हम यहाँ पे बी का निकालते तो फोर बाई ट्वेल्व होता, ए का निकालते तो फाइव बाई ट्वेल्व होता, इंटू नाइन सिक्सटी सब में। इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आ जाता है टू फोर जीरो। देखिए मतलब सी को मजदूरी कितनी मिलेगी, दो सौ चालीस रुपये। आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में लिखा है ए एक कार्य को अठारह दिन में, बी उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं। बी ने वह कार्य दस दिन तक करके छोड़ दिया, ए अकेला शेष कार्य को कितने दिन में पूरा कर पाएगा। देखिए इन प्रकार के क्वेश्चन में हम कुछ नया कॉन्सेप्ट यूज नहीं करेंगे, जो हमारा बेसिक नॉलेज है या जो हमने कॉन्सेप्ट सीखा है हम उसी का इस्तेमाल करेंगे। क्वेश्चन में सबसे पहला लिखा है ए एक कार्य को अठारह दिन में कंप्लीट कर लेता है, तो हम यहाँ पे ए की एबिलिटी लिख देंगे वन बाई एटीन। उसके आगे लिखा है बी उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे बी की जो एबिलिटी हो जाएगी वन बाई फिफ्टीन। देखिए क्वेश्चन में आगे लिख रहा है बी ने वह कार्य दस दिनों तक करके छोड़ दिया। देखिए बी अब उस काम को दस दिन करेगा और छोड़ देगा। बी के द्वारा एक दिन में किया गया काम या उसकी एबिलिटी हमने यहाँ पे लिखा है। देखिए बी की एबिलिटी कितनी है वन बाई फिफ्टीन। मैंने आपको सबसे पहले ही बता दिया है कि एबिलिटी क्या होती है। एबिलिटी एक दिन में किया गया काम होता है। बी के द्वारा एक दिन में किया गया काम कितना है वन बाई फिफ्टीन। तो बी के द्वारा दस दिन में किया गया काम कितना हो जाएगा, दस दिन में किया गया काम कितना हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हम लिख देंगे ten into one by fifteen. देखिए ये एक दिन का काम है और ये इंटू टेन, ये टोटल हो जाएगा दस दिन का काम, मतलब ये हो जाएगा टेन बाई फिफ्टीन। देखिए टेन बाई फिफ्टीन काम हो चुका है, टेन बाई फिफ्टीन काम हो चुका है और हम अब निकाल देंगे बचा काम कितना है। देखिए बचा काम निकालने के लिए हम टोटल काम में से हुआ काम को माइनस कर देते हैं। देखिए यहाँ पे हमने कर दिया बचा काम क्या हो गया, टोटल काम। देखिए मैंने आपको पहले ही बता दिया था जो टोटल काम होता है हमेशा एक होता है। टोटल काम माइनस हुआ काम इक्वल्स टू बचा काम। देखिए बचा काम कितना है five by fifteen, five by fifteen को अगर हम सॉल्व करेंगे तो वन बाई थ्री आ जाएगा। देखिए वन बाई थ्री काम बच गया है। अब इस वन बाई थ्री काम को कौन करेगा, अब इस वन बाई थ्री काम को ए करेगा। ठीक है, देखिए आगे हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूं एग्जाम्पल के लिए। देखिए अगर आपके पास टोटल आठ काम है, ठीक है, आपके पास टोटल आठ काम हैं और एक दिन में आप दो काम कर सकते हैं तो आपको कितने दिन लगेंगे। आप ऐसे कैलकुलेट तो नहीं करेंगे उसको, आप सिंपल से गिनेंगे एक दिन में दो काम होता है तो आठ काम करने के लिए मुझे चार दिन लगेंगे। देखिए इसका मतलब आपने क्या किया, इसका मतलब आपने किया कि आपका टोटल काम जो था वो कितना था, आठ था, और एक दिन में आप दो काम कर सकते थे तो आपका बचा दिन आ जाएगा चार। आपने ऐसे ही निकाला, ये क्वेश्चन का बाहर का है, मैं आपने मैं आपको समझाने के लिए बस बोल रहा हूँ। टोट बचा काम डिवाइडेड बाई एक दिन में किया गया काम मतलब टोटल लगने वाला दिन। ठीक है, उसी तरह हम कर लेंगे। अब कौन काम करेगा, अब काम करेगा ए। देखिए तो बचे दिन क्या हो जाएंगे, बचे दिन हो जाएंगे टोटल बचे काम। टोटल बचे काम कितने हैं हमने निकाल लिया है one by three divided by एक दिन में किया जाने वाला काम। देखिए यहाँ पे एक दिन में किया जाने वाला काम आएगा, यहाँ पे एक दिन में किया जाने वाला काम आएगा। तो अब काम कौन कर रहा है, अब काम ए कर रहा है, तो ए काम को कितने दिन में करता है, वन बाई एटीन दिन में, ठीक है। या मतलब हम ये कर सकते हैं कि हम नीचे एबिलिटी लिख सकते हैं। देखिए हमने इसी फॉर्मूले का यूज किया, कोई नया फॉर्मूला नहीं है। तो अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो one by three into eighteen by one आएगा, तो सिक्स डेज। इसका मतलब ये कि ए और उस काम को कितने दिन में कर लेगा, छः दिन में, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा छः दिन। यहाँ पे ऑप्शन बी दिया हुआ है, ऑप्शन बी है आंसर आपका यहाँ पे। देखिए यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, टोटल काम आपके पास आठ है, एक दिन में आप दो कर लेते हैं तो टोटल कितने दिन लगेंगे, चार। तो वैसे ही हमने यहाँ पे वही किया, टोटल बचे काम डिवाइडेड बाई एक दिन का काम is equals to बचे दिन। देखिए यहाँ पे हमने वही किया, ये बचा काम है डिवाइडेड बाई एक दिन का काम is equals to बचे दिन, हमारे पास आ गया आंसर छः। चलिए हमने अभी तक बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ लिए हैं। अब हम ये कोशिश करेंगे कि हम क्वेश्चन को कैसे फटाफट बना सकते हैं। देखिए क्वेश्चन में लिखा है, अगला क्वेश्चन ये है कि किसी कार्य को ए दस दिन में करता है और उसी कार्य को बी बीस दिन में कर सकता है। वे दोनों एक साथ कार्य प्रारंभ करते हैं, किंतु पाँच दिन बाद ए कार्य छोड़ देता है, शेष कार्य को बी कितने दिन में पूरा करेगा। देखिए यहाँ पे बोल रहा है ए और बी दोनों मिलके काम कर रहे हैं, इसका मतलब ए और बी की एबिलिटी जुड़ जाएगी। देखिए ए की एबिलिटी कितनी है, ए की एबिलिटी वन बाई टेन है और बी की एबिलिटी कितनी है, बी की एबिलिटी वन बाई ट्वेंटी है। ए ए व बी दोनों की एबिलिटी है। देखिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा एल सी एम आ जाएगा सिक्सटी, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, यहाँ पे आ जाएगा three equals to nine by sixty. देखिए जो नाइन बाई सिक्सटी है ये ए व बी की एबिलिटी है, मतलब ए और बी एक दिन में कितना काम करेंगे, ए और बी एक दिन में काम करेंगे नाइन बाई सिक्सटी। क्वेश्चन में बोल रहा है कि पाँच दिन बाद ए काम को छोड़ के चला जाता है। देखिए इसका मतलब ये है कि पाँच दिन तक ए और बी ने साथ मिलकर काम किया है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे ए व बी का पाँच दिन का काम कितना हो जाएगा, ए व बी का पाँच दिन का काम हो जाएगा फाइव इंटू एक दिन का काम, ठीक है। यहाँ पे अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आ जाता है फोर्टी फाइव बाई सिक्सटी। देखिए ये ए और बी के पाँच दिन का काम है, अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास कितना आ जाता है, देखिए थ्री बाई फोर। देखिए थ्री बाई फोर ये लोग काम करेंगे कितने दिन में, पाँच दिन में। अब क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक काम को छोड़ के चला जाता है, अब कौन काम करेगा, अब बी काम करेगा। तो जैसा कि मैंने इससे पहले वाले क्वेश्चन में आपको बोला था कि बचे दिन बराबर हो जाएंगे बचे काम डिवाइडेड बाई एक दिन का काम। देखिए ये एक दिन का काम किसका होगा कि अब जो कर रहा है, अब कौन करने वाला है, अब करने वाला है बी, क्योंकि ए काम को छोड़ के चला जा रहा है। बचे काम कितने हो जाएंगे, देखिए ये तो हुआ काम है, तो अगर हम बचे काम निकाल देंगे तो बचे काम कितने हो जाएंगे। देखिए हुआ काम कितना है थ्री थ्री बाई फोर, तो one minus three by four हम कर देंगे तो ये आ जाएगा वन बाई फोर। देखिए इसका मतलब ये कि बचे काम कितने हो जाएंगे वन बाई फोर, इसका मतलब हम यहाँ पे लिख देंगे one by four divided by एक दिन का काम। देखिए एक दिन का काम मतलब एबिलिटी, किसकी एबिलिटी, तो बी की एबिलिटी, क्योंकि बी अब उस काम को करने वाला है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे वन बाई ट्वेंटी। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो one by four into twenty by one equals to five days. ठीक है, इसका मतलब पाँच दिन और लगेंगे उस काम को करने के लिए। अब काम कौन कर रहा है, अब काम कर रहा है बी। देखिए आपके ऑप्शन में दिया है ऑप्शन ए, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आपने देखा कि किस तरह हमने बेसिक कॉन्सेप्ट का ही इस्तेमाल करके वर्क एंड टाइम के प्रॉब्लम को सॉल्व किया। देखिए ये कोई नया फॉर्मूला नहीं है, मैंने इस फॉर्मूला को जनरेट किया है कहाँ से, मैंने आठ चार और दो वाला जो एग्जाम्पल दिया था उसी से। देखिए बचे दिन is equals to हो जाता है बचे काम डिवाइडेड बाय एबिलिटी या एक दिन का काम। ये एबिलिटी किसकी होती है, अब जो काम को करने वाला है। तो आपका आंसर आ गया फाइव। चलिए अगला क्वेश्चन है, बारह आदमी या चौबीस लड़के एक काम को छियासठ दिन में कर सकते हैं, तो पंद्रह आदमी और छह लड़के उस काम को कितने दिन में कर सकेंगे। देखिए फट से हम कैसे करते हैं इसको। देखिए इस क्वेश्चन में आप थोड़ा ध्यान देंगे कि यहाँ पे लिखा है बारह आदमी या और बारह आदमी या चौबीस लड़के। इसका मतलब ये है कि ये दोनों साथ मिल के काम नहीं कर रहे हैं। Twelve mens is equals to twenty four boys. ठीक है, देखिए मैं आदमियों को एम से दर्शा रहा हूँ और लड़कों को बी से दर्शा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे बारह आदमी या चौबीस लड़के छियासठ दिन में काम कर सकते हैं। देखिए कितने दिन में, छियासठ दिन में। इसका मतलब यहाँ पे देखिए बारह आदमी की जो एबिलिटी है वो चौबीस लड़कों के बराबर है। ठीक है, क्या समझ रहे हैं आप इससे, बारह जो आदमी हैं इनकी एबिलिटी चौबीस लड़कों के बराबर है, तो वे मिलकर छियासठ डे में कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए हम यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, अगर हम इसको एक मिनट के लिए भूल जाएं कि वो लोग छियासठ दिन में काम करते हैं, तो हम यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, हम यहाँ से इनके ऊपर इनका कंपेयर कर सकते हैं। देखिए अगर बारह आदमी चौबीस लड़कों के बराबर काम करते हैं तो एक आदमी कितने लड़कों के बराबर काम करेगा, ये नीचे आ जाएगा। देखिए मतलब एक आदमी दो लड़कों के बराबर काम करेगा। देखिए हमने बस एबिलिटी का कंपैरिजन किया है, एक आदमी और दो लड़के का जो एबिलिटी है वो बराबर है। देखिए अब आगे क्वेश्चन में बोल रहा है कि पंद्रह आदमी और छह लड़के उस काम को मिल के करते हैं। देखिए अब यहाँ पे और नहीं लिखा है, अब यहाँ पे एंड लिखा है, मतलब और लिखा है fifteen mens plus six boys, ठीक है, fifteen mens plus six boys. देखिए मेंस की एबिलिटी को अगर हम यहाँ से रिप्लेस करें तो यहाँ पे देखिए फिफ्टीन इंटू टू ये हो जाएगा बॉयज़ प्लस सिक्स बॉयज़। देखिए एक आदमी की एबिलिटी दो लड़कों के बराबर है तो पंद्रह आदमी की एबिलिटी क्या हो जाएगी, तीस लड़कों के बराबर हो जाएगी, ठीक है। अगर हम टोटल जोड़ देते हैं thirty boys plus six boys is equals to हो जाएगा थर्टी सिक्स बॉयज़, ठीक है। देखिए यहाँ से अगर हम कंपेयर करते हैं तो चौबीस लड़कों की एबिलिटी है सिक्सटी सिक्स डेज, वैसे ही थर्टी सिक्स लड़कों की एबिलिटी क्या हो जाएगी हम ये निकाल देंगे। देखिए चौबीस लड़के हैं उनकी एबिलिटी, देखिए ये दिन दिया है, अगर हम इसको उल्टा कर देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, हमारे पास आ जाता है उनकी एबिलिटी। देखिए चौबीस लड़कों की ability one by sixty six है, एक लड़कों की एबिलिटी क्या हो जाएगी, ये नीचे चला जाएगा one by sixty six into twenty four. वैसे ही अगर हम निकाल देते हैं थर्टी सिक्स बॉयज़ की एबिलिटी क्या हो जाएगी, थर्टी सिक्स बॉयज़, या हम यह यह कह सकते हैं पंद्रह आदमी और छः लड़के की एबिलिटी क्या हो जाएगी। हमने दोनों तरफ थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई कर दिया तो अगर हम इसको सॉल्व करते हैं, अगर हम इसको काट देते हैं तो ये थ्री आ जाएगा, ये टू, इसको फिर से काटते हैं ये वन, ये ट्वेंटी टू, इसका मतलब ये आ जाएगा वन बाई फोर्टी फोर। देखिए थर्टी सिक्स बॉयज़ या fifteen mens plus six boys की ability one by forty four है, तो कितने दिन लगेंगे ये कैलकुलेट करने के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया हम इसको उल्टा कर देंगे तो इनको लगेंगे fifty mens plus six boys को लगेंगे चौवालीस दिन। देखिए हमने इसको ऐसा लिख दिया है, ये ज़्यादा अंतर नहीं है। Fifteen mens plus six boys की एबिलिटी थर्टी सिक्स बॉय की एबिलिटी के बराबर है, उनको क्या लगेगा, फोर्टी फोर डेज लगेंगे। फोर्टी फोर डे कहाँ से आया, हमने यहाँ पे एबिलिटी को उल्टा कर दिया तो हमारे पास टोटल लगने वाला दिन आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार आप बेसिक कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके ही वर्क एंड टाइम के प्रॉब्लम को या किसी भी एप्टीट्यूड या रीजनिंग के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में लिखा है ए किसी काम को बीस दिन में, बी पंद्रह दिन में और सी बारह दिन में कर सकता है। ए उस काम को कितने दिन में समाप्त कर सकता है यदि उसे एक दिन बी और अगले दिन सी एकांतर क्रम में मदद करे। देखिए इसमें बोल रहा है काम तो तीन लोग कर रहे हैं लेकिन हर दिन तीनों काम नहीं कर रहे हैं। देखिए पहले दिन ए और बी काम करेंगे, अगले दिन ए और सी काम करेंगे, अगले दिन फिर ए और बी काम करेंगे, अगले दिन ए और सी काम करेंगे। इसका मतलब ये है कि ए लगातार कर, काम करेगा और बी और सी जो है ए को एकांतर क्रम में सहायता करेंगे। देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम सबके एबिलिटी को लिख लेंगे। देखिए पहले दिन कौन काम कर रहा है, ए और बी, तो पहले दिन का काम हम यहाँ पे लिख देंगे one by twenty plus one by fifteen. देखिए ये पहले दिन का काम हो गया और हम दूसरे दिन का भी काम लिख देते हैं। देखिए दूसरे दिन वन बाई ट्वेंटी हो जाएगा क्योंकि ए काम कर रहा है और बी के जगह सी आ जाएगा, मतलब सी की एबिलिटी हो जाएगी वन बाई ट्वेल्व। देखिए यहाँ पे ये पहले दिन का काम हो गया और ये दूसरे दिन का काम हो गया, मतलब एक चक्र का काम हो गया। ये एक चक्र में कितने दिन है, दो दिन है, दो दिन का काम इतना हो जाएगा। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो आता है हमारे पास यहाँ पे, अगर हम एल सी एम लिख देते हैं तो एल सी एम लिखेंगे तो आएगा यहाँ पे सिक्सटी, यहाँ पे आएगा थ्री प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर प्लस थ्री प्लस यहाँ पे आ जाएगा फाइव। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है answer fifteen by sixty is equals to one by four. देखिए एक चक्र में एक चक्र में एक बटे चार काम हो रहा है, मतलब दो दिन में एक बटे चार काम हो रहा है। मतलब अगर हमें काम पूरा करना है तो हमें चार चक्र लगेंगे। देखिए चार काम का एक काम हो रहा है एक चक्र में, इसका मतलब यहाँ पे हमें चार चक्र लगेंगे। चार चक्र में हमारा काम कंप्लीट हो जाएगा। चार चक्र मतलब आठ दिन, जैसा कि हमने यहाँ पे लिखा है, तो आठ दिन में हमारा काम कंप्लीट हो जाएगा। देखिए हमने यहाँ पे चार चक्र आसानी से क्यों लिख लिया, क्योंकि चार भाग के एक भाग का काम एक चक्र में मतलब दो दिन में कंप्लीट हो जा रहा है। तो एक में अगर हम चार मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे अगर हम चार मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास एक आ जाता है टोटल काम, इसलिए हमने इसमें भी चार मल्टीप्लाई कर दिया तो चार चक्र आ गए, चार चक्र में आठ दिन। इसका मतलब आपका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आठ दिन। तो आपका ऑप्शन सी यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए इस तरीके से हम वर्क एंड टाइम के प्रॉब्लम्स या एप्टीट्यूड रीजनिंग के किसी भी टॉपिक के प्रॉब्लम को बेसिक नॉलेज के साथ ही सॉल्व कर सकते हैं। हमें किसी भी प्रकार के नए फार्मूला का इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं होती, बस हमें प्रैक्टिस चाहिए होता है। अगर हमारे पास प्रैक्टिस है तो हम इन सभी बेसिक कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके बहुत जल्दी से आंसर निकाल सकते हैं। धन्यवाद।
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।